हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा पशुधन। मेरा नाम है संदीप सिंह और आज हम बात करेंगे हरे चारे की खेती के बारे में कि हरे चारे कितने प्रकार के होते हैं, किस टाइम पे हरे चारे को उगाया जाता है, इसका उत्पादन कितना होता है। तो ऐसे बहुत सारे हरे चारे के बारे में आज आप लोगों को मैं बताऊंगा। साथ ही साथ आप लोगों को मैं ये भी बताऊंगा कि आप लोग इन हरे चारे को कहां से खरीद सकते हैं या फिर इनके बीज को आप कहां से ले सकते हैं। तो जब भी हम लोग डेयरी फार्मिंग करें या फिर बकरी पालन करें, हमें हरे चारे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो इस वीडियो में आप लोग जानेंगे कि हरे चारे को आप लोग कैसे उगा सकते हैं। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। उससे पहले अगर हम बात करें हरे चारे के वेराइटी के बारे में, तो आप लोग हरे चारे को दो भागों में बांट सकते हैं। पहले होते हैं फलीदार हरे चारे एवं दूसरे होते हैं बेफलीदार हरे चारे। जो फलीदार हरे चारे होते हैं ये दलहनी हरे चारे होते हैं एवं इनमें प्रोटीन कैल्शियम की मात्रा भी काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है, इसलिए ज़्यादा पौष्टिक होते हैं। जो बेफलीदार हरे चारे होते हैं ये वजन में तो ज़्यादा होते हैं, लेकिन जो इनकी पौष्टिकता है वो फलीदार चारे के मुकाबले थोड़ी कम होती हैं। तो हम पहले बात करते हैं फलीदार चारे के बारे में। तो ये सबसे पहले नंबर पर हैं वो है ल्यूसन, जिसे रिचका कहा जाता है। ये वर्ष भर उपलब्ध रहने वाला हरा चारा है। इसे आप लोग अक्टूबर से नवंबर में बो सकते हो एवं इसकी सात से आठ बार कटाई की जाती है। बीज की अगर हम बात करें तो लगभग एक एकड़ के लिए आप लोगों को आठ किलो बीज की आवश्यकता होगी और इसको आप लोग लगभग लगभग ये पूरे वर्ष भर आपको चल जाएगा। और इसकी कटाई की हम बात करें तो लगभग सात आठ कटाई आप इसकी करते हैं, जिससे कि आपको लगभग ढाई सौ क्विंटल हरा चारा मिलता है। तो ये हो गया आपका पहला हरा चारा। दूसरे नंबर पर है बरसीम। ये भी पशुओं के लिए काफ़ी अच्छा हरा चारा है। इसमें भी प्रोटीन और कैल्शियम की मात्रा काफ़ी ज़्यादा पाई जाती है, जिससे कि आपके पशुओं का दूध भी बढ़ता है। इसकी बुआई आप लोग अक्टूबर नवंबर माह में करते हैं एवं ये आपका लगभग अप्रैल मई तक चल जाता है। बीज की अगर हम बात करें तो एक एकड़ के लिए आप लोगों को 10 किलो बीज की आवश्यकता होगी और इसकी भी आप लोग लगभग 10 कटाई कर सकते हैं। इसकी अगर उपज की हम बात करें तो लगभग एक एकड़ से आप लोगों को ढाई सौ क्विंटल हरा चारा मिलता है। तीसरे नंबर पर है लोबिया। ये भी पशुओं के लिए काफ़ी अच्छा हरा चारा है। इसकी बुआई बरसात के मौसम में जून जुलाई में की जाती है और इसके बीज की हम बात करें तो लगभग आठ से दस किलो बीज आप लोगों को एक एकड़ के लिए ज़रूरत होगी और इसकी कटाई भी आप लोग काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। इसकी पैदावार की अगर हम बात करें तो लगभग डेढ़ सौ क्विंटल आप लोगों को पैदावार एक एकड़ से मिलती है। इसके बाद अगर हम हरे चारे की बात करें तो अगला हरा चारा है आपका राइस बीन। ये हरा चारा मार्च से लेकर बरसात तक उगाया जाता है एवं इसमें सबसे ज़्यादा चौदह परसेंट प्रोटीन पाया जाता है। ये हरा चारा आपके सभी तरह के पशुओं के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद होता है। इससे दूध बढ़ता है, आपके पशुओं की जो हेल्थ है उसमें भी सुधार होता है। इसके बीज की अगर हम बात करें तो लगभग एक एकड़ के लिए आप लोगों को 10 किलो बीज की आवश्यकता होगी एवं इसके उत्पादन की हम बात करें तो लगभग डेढ़ सौ क्विंटल हरा चारा आप लोगों को एक एकड़ से मिलता है।
ये हो गए आपके फलीदार चारे। इसके बाद जो आते हैं वो हैं बेफलीदार हरे चारे। इसमें पहले नंबर पर है ज्वार। यह बरसात में उगाया जाने वाला सबसे महत्वपूर्ण हरा चारा है एवं ये आप लोगों को कम जगह में अधिक उत्पादन देता है। इसके बीज की अगर हम बात करें तो लगभग आप लोगों को एक एकड़ के लिए 15 से 20 किलो बीज की आवश्यकता होगी एवं इसके उत्पादन की हम बात करें तो लगभग आप लोगों को 150 से लेकर 180 क्विंटल हरा चारा मिलता है। दूसरे नंबर पर है मक्का। यह बरसात में उगाए जाने वाली प्रमुख फसल है, लेकिन इसे आप बरसात में, गर्मी में, ठंड में कभी भी उगा सकते हैं। इसके बीज की अगर हम बात करें तो लगभग एक एकड़ के लिए आप लोगों को 9 से 10 किलो बीज की आवश्यकता होगी हरे चारे के लिए एवं इसकी उपज की हम बात करें तो लगभग 120 क्विंटल हरा चारा आप लोगों को मिलेगा। तो ये भी फसल आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छी होगी। तीसरे नंबर पर जो आप लोगों का हरा चारा है वो है नेपियर, जिसे हाथी घास भी कहा जाता है। इसकी बुआई आप वर्ष भर कभी भी कर सकते हैं। इसकी बुआई का जो तरीका है वो ये है कि इसके जो डंठल आते हैं छोटे छोटे, उन्हें आप लोगों को ज़मीन में लगाना पड़ता है, जिससे कि इनकी पैदावार होती है। डंठल आप लोग वर्ष भर कभी भी लगा सकते हैं एवं इसको एक एकड़ में आप लोगों को लगाने के लिए लगभग 2500 से 3000 कलम की आवश्यकता होगी। ये बहु बहुवर्षीय हरा चारा है। इसको एक बार लगाने से लगभग पाँच से छः साल तक आप इसकी कटाई कर सकते हैं। तो ये भी आप लोगों के पशुओं के लिए काफ़ी अच्छा हरा चारा होगा। इसकी कटाई की अगर हम बात करें तो बहुत अच्छी कटाई आप लोगों को देता है। लगभग लगभग इसकी पहली जो कटाई है वो सत्तर दिन के बाद आती हैं और जो अगली कटाइयाँ हैं दूसरी, तीसरी, चौथी, उसे आप लोग चालीस दिन में कर सकते हैं। ठंड के मौसम में थोड़ा कम बढ़ता है, लेकिन गर्मी और बरसात में इसकी बढ़वार काफ़ी अच्छी होती है। तो अगर इन सारे हरे चारे में से अगर आप दो या तीन तरह के हरे चारे भी लगा लेते हैं तो आपके पशुओं को काफ़ी अच्छा हरा चारा उपलब्ध हो जाएगा। अगला जो हमारा हरा चारा है चौथे नंबर पर, वो है गिनी घास। ये भी नेपियर की तरह बहुवर्षीय हरा चारा है। इसकी कलम भी आप लोग लगभग पच्चीस सौ पच्चीस सौ से तीन हज़ार कलम एक एकड़ में लगा सकते हैं। इसकी बुआई की हम बात करें तो लगभग जून जुलाई में इसकी बुआई की जाती है और वर्ष भर में आप लोग इसकी सात से आठ कटाई कर सकते हैं। ये भी लगभग आपका चार से पाँच साल तक चलता है। इसकी उपज की हम बात करें तो डेढ़ सौ क्विंटल से लेकर ढाई सौ क्विंटल तक आप लोगों को एक एकड़ से उत्पादन मिलता है। अगला जो आपका हरा चारा है वो है जई। जई जिसे जो या ओट्स कहा जाता है। ये ठंड के मौसम में लगाए जाने वाला हरा चारा है। इसकी बुआई आप लोग सितंबर, अक्टूबर या फिर नवंबर में कर सकते हैं। इसके बीज की अगर हम बात करें तो लगभग आप लोगों को 25 से 30 किलो बीज की आवश्यकता होगी एक एकड़ के लिए। और उत्पादन की अगर हम बात करें तो लगभग डेढ़ सौ क्विंटल से लेकर 180 क्विंटल हरा चारा आप लोगों को मिलेगा।
इसमें भी प्रोटीन एवं कैल्शियम काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है तो आप अपने पशुओं को ये सारे हरे चारे खिला सकते हैं। तो अगर हम बात करें इनके बीज की, कि इनके बीज को कहाँ से ख़रीदना है तो दोस्तों एक मोबाइल ऐप है Behtar Zindagi, जिसने कि किसानों की काफ़ी ज़्यादा मदद की है। तो इन हरे चारे को आप लोग घर बैठे ऑनलाइन अपने घर पर मंगा सकते हैं। करना कुछ नहीं है, प्ले स्टोर पर जाना है, Behtar Zindagi ऐप को डाउनलोड करना है। उसमें आप लोगों को किसान उत्पाद से जुड़े हुए सभी सामान मिल जाएंगे, जैसे कि टॉर्च हो गई, दवाई छिड़कने का जो स्प्रे पंप होता है वो हो गया, तमाम तरह के जो कृषि से जुड़े हुए उपकरण हैं वो आप लोगों को Behtar Zindagi ऐप पर मिल जाएंगे। तो अभी इसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। जो भी सामान आप लोगों को खरीदना है उससे जुड़े हुए लगभग 5000 से ज़्यादा सेलर आप लोगों को मिलेंगे। लगभग 50 लाख से ज़्यादा इस पर किसान जुड़े हुए हैं एवं सभी तरह के जो सामान हैं वो आप लोगों को कैश ऑन डिलीवरी मिल सकते हैं। तो उम्मीद है आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। सभी तरह के जो हरे चारे की वैरायटियाँ हैं वो आप लोग यहाँ से खरीद सकते हैं एवं ज़रूरी नहीं है कि आप लोग सारे हरे चारे को एक साथ लगाएं। आप लोग अगर नेपियर लगा लेते हैं तो उसके साथ में आप लोग बरसी या रचका लगा लें। उसके बाद आप लोग अगर इनका सीज़न ख़त्म हो गया है तो उसके साथ में मक्का या ज्वार लगा लें। इसलिए आपका एक बैलेंस जो हरा चारा है वो तैयार हो जाएगा।